गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल GAJENDRA CLASSES में। उम्मीद है आप लोग सभी लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी हमारा नया वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों। आज का सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, विद्युत परिपथ के किसी बिंदु पर सभी धाराओं का बीजगणितीय योग होता है। विद्युत परिपथ के किसी भी बिंदु पर सभी धाराओं का बीजगणित योग होता है। तो देखिए दोस्तों, इधर से एक धारा आ रही है, इधर से दूसरी धारा आ रही है, ये इसका कॉमन पॉइंट है, उभयनिष्ठ बिंदु है। इधर से दूसरी धारा आ रही है, इधर से दूसरी धारा आ रही है, इधर से दूसरी धारा आ रही है, इधर से दूसरी धारा आ रही है। तो ये सभी धाराएँ एक जगह जिस बिंदु पर मिलती है वहाँ पे सभी धाराओं का बीजगणित योग क्या हो जाता है, शून्य हो जाता है। सभी धाराएँ मिलकर क्या हो जाती है दोस्तों, शून्य हो जाती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका विद्युत परिपथ के किसी बिंदु पर सभी धाराओं का बीजगणित योग शून्य होता है। सभी धाराएँ एक साथ मिलकर, सभी धाराएँ एक साथ एक बिंदु पर मिलकर क्या हो जाती है, शून्य हो जाती है। सभी धाराएँ एक साथ मिलकर, एक साथ मिलकर क्या हो जाती है, शून्य हो जाती है। सेकेंड क्वेश्चन है दोस्तों आपके पास में, अमीटर का प्रतिरोध होता है, अमीटर का प्रतिरोध होता है। तो अमीटर का प्रतिरोध होता है, ये होता है दोस्तों शून्य। अमीटर का प्रतिरोध होता है शून्य। तो इसकी ट्रिक है दोस्तों, अपने अम्मी का कभी विरोध नहीं करना, अपने अम्मी का कभी विरोध नहीं करना, नहीं तो क्या हो जाओगे, शून्य हो जाओगे। अमीटर का प्रतिरोध होता है शून्य। ट्रिक है इसकी, अम्मी का, अपने अम्मी का, अपने अम्मी का कभी विरोध नहीं करना, नहीं तो क्या हो जाओगे, शून्य हो जाओगे। ऑलरेडी दोस्तों मैंने इसकी अमीटर और वोल्ट वोल्टमीटर पे वीडियो अपलोड कर चुका है। उम्मीद है आपने उसको देखा होगा। अगर आपने नहीं देखा होगा तो प्लीज़ चैनल में जाके आप सर्च कर लीजिए ammeter versus voltmeter by GAJENDRA CLASSES। Ammeter का प्रतिरोध होता है, अमीटर का प्रतिरोध होता है तो कितना होता है दोस्तों, शून्य। तो ट्रिक क्या है इसकी, अपने अम्मी का विरोध नहीं करना, नहीं तो क्या हो जाओगे, शून्य। अपने अम्मी का विरोध नहीं करना, नहीं तो शून्य हो जाओगे। तो अमीटर का प्रतिरोध हो जाएगा आपका शून्य। चलिए थर्ड क्वेश्चन है आपके पास में, वोल्टमीटर को जोड़ा जाता है। तो अमीटर, अभी जस्ट हमने क्वेश्चन देखे थे दोस्तों, अमीटर का प्रतिरोध क्या होता है, शून्य। अमीटर का प्रतिरोध क्या होता है, शून्य। और अमीटर को जोड़ा जाता है, अमीटर को हमेशा आपके पास क्वेश्चन है वोल्टमीटर को जोड़ा जाता है, तो अमीटर, अभी जस्ट हमने क्वेश्चन डिस्कस किए, अमीटर का प्रतिरोध कितना होता है? शून्य। अमीटर का प्रतिरोध कितना होता है? शून्य। और अमीटर को हमेशा श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है दोस्तों, अम्मी के साथ बैठते हैं, अम्मी के साथ में, देखिए कोई अम्मी के साथ बैठना, तो श्रेणी क्रम मतलब होता है दोस्तों जैसे साथ में, जैसे ये प्रतिरोध एक एक प्रतिरोध है आर वन और ये दूसरा प्रतिरोध है are to, तो इनको श्रेणी क्रम में ये दोनों साथ में जुड़े हैं, तो इनको क्या कहा जाता है? श्रेणी क्रम, साथ में जोड़ा जाता है। ओके, तो देखिए वोल्टमीटर को जोड़ा जाता है, तो आपका आंसर है इसमें समांतर क्रम में। तो देखिए सबसे पहले तो अमीटर की बात करूंगा मैं। अमीटर से आपको केवल अमीटर से याद रखना, अमीटर का अपने अम्मी का विरोध नहीं करना, नहीं तो शून्य हो जाओगे। तो अमीटर का प्रतिरोध हो गया आपका शून्य। और अम्मी के साथ बैठना है आपको हमेशा, अम्मी के साथ, तो साथ मतलब कौन सा क्रम? श्रेणी क्रम। कौन सा क्रम दोस्तों? श्रेणी क्रम। तो अमीटर का प्रतिरोध होता है शून्य और अमीटर को कहाँ जोड़ा जाता है? श्रेणी क्रम में। तो इसका जस्ट अपोजिट आपको वोल्टमीटर होता है दोस्तों, तो वोल्टमीटर को कहाँ जोड़ा जाएगा? समांतर क्रम में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, अमीटर को जोड़ा जाता है। देखिए फिर से वही क्वेश्चन आ गया, अमीटर को जोड़ा जाता है, तो अमी का, अम्मी का विरोध नहीं करना, अमीटर का प्रतिरोध शून्य हो जाता है। और अमीटर के अम्मी के साथ बैठना है, साथ मतलब कौन सा क्रम? श्रेणी क्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, संट को लगाया जाता है, संट को लगाया जाता है या जोड़ा जाता है, तो संट को लगाया जाता है हमेशा समांतर क्रम में। तो ट्रिक है दोस्तों इसकी, देखिए जब भी आपने देखा होगा जैसे संत को संत बाबा से रिलेट कराना है, संत को संत बाबा, जैसे ये संत इधर बैठे हैं, ये संत कहाँ बैठे हैं? इधर, संत यहाँ बैठे हैं, और सुनने वाले लोग कहाँ? इनके सामने बैठे रहते हैं। सुनने वाले लोग कहाँ बैठे रहते दोस्तों? इनके सामने बैठे रहते हैं। तो देखिए ये संत इधर सामने एक साइड हो गया और लोग इधर बैठ सामने बैठ के सुन रहे, तो आमने सामने कौन सा क्रम होता है? समांतर क्रम। आमने सामने कौन सा क्रम होता है दोस्तों? समांतर क्रम। देखिए ये एक प्रतिरोध आर वन है और इसके सामने ये दूसरा प्रतिरोध are to है। ये वाला कौन सा क्रम होता है? आमने सामने वाला समांतर क्रम। तो ठीक उसी से रिलेट कराना है दोस्तों, संट को जोड़ा जाता है। तो देखिए संट आपका ये साम संत, संट को आपको रिलेट कराना है संत बाबा से। तो संत ये हो गए आपके, संत ये हो गए आपके, और लोग इधर पब्लिक इधर बैठी रहती है सामने, तो आमने सामने वाला कौन सा क्रम? समांतर क्रम। तो संट को जोड़ा जाता है समांतर क्रम में। सिक्स क्वेश्चन है, किसी वस्तु पर आवेश की न्यूनतम मात्रा कम कम नहीं हो सकती, इससे कम नहीं हो सकती है किसी वस्तु पर आवेश की मात्रा। तो किसी भी वस्तु पर आवेश, जो इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है दोस्तों, एक दशमलव छः गुने दस पे माइनस उन्नीस की घात कूलाम।
एक दशमलव छः गुणित दस पे माइनस उन्नीस की घात। इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन पे इतना आवेश होता है माइनस का, एक दशमलव छः गुणित दस पे माइनस उन्नीस कूलाम, और प्रोटॉन पे इतना ही आवेश प्लस का होता है दोस्तों। ओके, तो इससे कम आवेश कभी भी किसी भी पदार्थ पर संभव नहीं है। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों एक दशमलव छः गुणित दस पे माइनस उन्नीस की घात कूलम। इससे कभी, इससे कम किसी भी वस्तु का आवेश नहीं हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, निम्न में से कौन सा नियम ऊर्जा संरक्षण नियम पर आधारित है? ऊर्जा संरक्षण नियम पर आधारित है। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों लेंज का नियम। तो जो लेंज का नियम है ये ऊर्जा संरक्षण पे आधारित है। तो इसका ट्रिक है ऊर्जा ले जा, ऊर्जा ले जा, किसको ले जा? ऊर्जा ले जा। तो ऊर्जा से ऊर्जा संरक्षण नियम हो जाएगा दोस्तों, और लेंज से लेंज का नियम, ऊर्जा ले जा। बहुत ही आसान ट्रिक है, ऊर्जा ले जा, ऊर्जा ले जा, ऊर्जा ले जा। तो ऊर्जा से ऊर्जा संरक्षण का नियम, लेंज लेजा से लेंज का नियम, ऊर्जा संरक्षण का नियम कौन सा है दोस्तों इसमें से? लेंज का नियम। ऊर्जा संरक्षण पे कौन सा आधारित है? लेंज का नियम। तो ऊर्जा ले जा, ऊर्जा ले जा, ऊर्जा ले जा। तो ऊर्जा से ऊर्जा संरक्षण, लेजा से लेंज नियम। नेक्स्ट है आपके सामने अन्योन्य प्रेरण का एसआई मात्रक, अन्योन्य प्रेरण का एसआई मात्रक। तो इसकी ट्रिक है हेनरी, इसकी ट्रिक है दोस्तों हेनरी। तो देखिए सॉरी, इसका आंसर है अन्योन्य प्रेरण का एसआई मात्रक है हेनरी, हेनरी। तो ट्रिक है इसकी, अनन्या है नारी, अनन्या है नारी, अनन्या है नारी, अनन्या है नारी। तो अनन्या से अन्योन्य प्रेरण, है नारी से हेनरी, है नारी से हेनरी। तो अनन्या है नारी, अनन्या है नारी, तो अनन्या से रिलेट करा देना है आपको अन्योन्य प्रेरण से को, और हेनरी से है नारी से हेनरी को। देखिए फिर से एक बार दोस्तों, अन्योन्य प्रेरण का एसआई मात्रक क्या हो गया आपका? हेनरी। अन्योन्य प्रेरण का एसआई मात्रक हो गया हेनरी। तो आपकी ट्रिक है इसकी, अनन्या है नारी, अनन्या है नारी, अनन्या है नारी, अनन्या है नारी। तो अनन्या से अन्योन्य प्रेरण हो जाएगा दोस्तों, है नारी से हेनरी। तो अन्योन्य प्रेरण का ऐसा ही मात्रक है हेनरी। वैसे ही दोस्तों आपका स्वप्रेरण, स्वप्रेरण गुणांक, स्वप्रेरण गुणांक, इसका भी मात्रक होता है आपका हेनरी। तो अनन्या नारी, अनन्या है नारी और अनन्या और स्वप्रेरण, स्व अनन्या स्वप्रेरण, अन्योन्य प्रेरण और स्वप्रेरण दोनों के ऐसा ही मात्रक होते हैं हेनरी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक।
तो चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है दोस्तों वेबर, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है वेबर। तो ट्रिक है इसकी चुंबकीय फ्लक्स, तो देखिए चुंबकीय फ्लक्स में चुंबकीय फ्लक्स से फल लेना है। फल कैसे दोस्तों? बेर के जैसे, ऐसा रिलेट करना। फल फल कैसे है? बेर के जैसे। चुंबकीय फ्लक्स का बेर, बेर, चुंबकीय फ्लक्स का रिलेशन है बेर से, वेबर, बेर, वेबर। ओके, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक हो जाएगा वेबर, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है वेबर। तो चुंबकीय फ्लक्स, फ्लक्स, फ्लक्स से दोस्तों लेना है फल, तो फल कैसे? बेर के जैसे, बेर को रिलेट करना है वेबर से, बेर वेबर, बेर वेबर, बेर वेबर। तो चुंबकीय फल, चुंबकीय फल कैसे? बेर के जैसे। चुंबकीय फल कैसे दोस्तों? चुंबक के फल लगते हैं, चुंबक के फल लगे हैं बेर के जैसे, चुंबक के फल लगे हैं बेर के जैसे, तो वेबर। चुंबक के फल लगे हैं बेर के जैसे, वेबर। ओके, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक वेबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, लेंस की शक्ति का मात्रक है, लेंस की शक्ति का मात्रक है तो डायोप्टर। लेंस की शक्ति का मात्रक है दोस्तों डायोप्टर। तो देखिए ट्रिक है इसकी, क्वेश्चन है आपका लेंस की शक्ति, इसका मात्रक पूछा है। तो डाई मारने के बाद, डाई मारने के बाद शक्ति बढ़ गई, डाई मारने के बाद, डाई मारने के बाद, बाद मतलब होता है आफ्टर, इंग्लिश में बाद को क्या जाता है दोस्तों, क्या कहा जाता है दोस्तों? आफ्टर। तो डाई आफ्टर। एक देखिए एक बार ठीक फिर से ट्रिक को रिलेट कराते, लेंस की शक्ति, तो किस लेंस की शक्ति कब बढ़ जाती है दोस्तों? सबसे पहले एक पर्सन है, उसने डाई मारा, तो डाई मारने के बाद, तो बाद को इंग्लिश में क्या कहा जाता है? आफ्टर। क्या कहा जाता है? आफ्टर। तो डाई आफ्टर, लेंस की शक्ति। तो शक्ति कैसे बढ़ जाती है? एक व्यक्ति था, उसने चश्मा लगाया था, ठीक है, उसमें लेंस लगा हुआ था, तो उसने क्या हुआ कि डाई मारा, उसने डाई मारा, तो डाई मारने के बाद, तो बाद, बाद मतलब क्या होता है? आफ्टर। बाद मतलब क्या होता है? आफ्टर, आफ्टर। तो आपको इससे मिल जाएगा डाई आफ्टर, तो उसकी शक्ति मिल गई, शक्ति बढ़ गई। डाई मारने के बाद, डाई मारने के बाद, बाद मतलब आफ्टर, डाई मारने के बाद, डाई मारने के बाद दोस्तों उसकी क्या शक्ति बढ़ गई। देखिए फिर से एक बार, सबसे पहले उसने डाई मारा, डाई मारने के बाद, बाद मतलब आफ्टर, बाद मतलब आफ्टर, उसकी शक्ति बढ़ गई, डाई आफ्टर। तो लेंस की शक्ति, लेंस की शक्ति का मात्रक है डायोप्टर। तो का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा डायोप्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, प्रतिरोध होता है। तो देखिए अमीटर, अमीटर का प्रतिरोध क्या हुआ था दोस्तों? अमीटर का प्रतिरोध शून्य, अमीटर का, अम्मी का विरोध नहीं करना, नहीं तो शून्य हो जाओगे। और अमीटर को हमेशा श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। अमीटर के बारे में दोस्तों आपको याद रखना है, तो वोल्ट मीटर के बारे में आपको ऑटोमेटिक चीज़ें बन जाएगी। तो वोल्ट मीटर का प्रतिरोध हो जाता है अनंत, ओके, और उसको कहाँ जोड़ा जाता है? समांतर क्रम में। ओके, तो आपका आंसर हो जाएगा अनंत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिघात का मात्रक। प्रतिघात का मात्रक होता है, तो प्रतिघात दोस्तों, प्रतिघात तो ये आपका रेजिस्टेंस के इक्विवेलेंट होता है, प्रतिरोध। प्रतिघात किसके बराबर होता है दोस्तों? प्रतिरोध के बराबर। तो प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम, प्रतिरोध का मात्रक ओम, तो प्रतिघात का भी मात्रक होगा ओम। चलिए, और इसकी और एक ट्रिक है दोस्तों, आपका आंसर है ओम। तो, तो ट्रिक है दोस्तों इसकी, जो आपके ओम पति है बड़े घातक है। ओम पति, किसी के पति का नाम है ओम, तो ओम पति घातक, ओम प्रति, ओम पति घातक, ओम पति घातक, ओम पति घातक, तो प्रतिघात का मात्रक हो जाएगा ओम, प्रतिघात। तो जो किसके हस्बैंड है, देखिए दोस्तों एक महिला है, उसके पति का नाम है ओम, उसके पति का नाम क्या है? ओम, उसके पति का नाम क्या है? ओम, उसके पति का नाम है ओम, लेकिन वो बहुत घातक है, बहुत क्या है? घातक है। तो प्रतिघात का मात्रक हो जाएगा दोस्तों ओम, तो प्रतिघात का मात्रक आपका हो जाएगा ओम, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ओम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, फोटोसेल पर आधारित है, फोटोसेल आधारित है, तो आपका करेक्ट आंसर है इसमें प्रकाश विद्युत प्रभाव पर, प्रकाश विद्युत प्रभाव पर। तो ट्रिक है दोस्तों इसकी, ट्रिक देखिए, प्रकाश को फोटो लेना था, प्रकाश को फोटो लेना था, तो उसको काय की जरूरत पड़ेगी दोस्तों? लाइट की। किसकी जरूरत पड़ेगी? विद्युत की। प्रकाश को फोटो लेना है, प्रकाश को क्या लेना है? फोटो लेना है, सेल्फी लेना है, फोटो। प्रकाश को फोटो लेना है तो उसको किसकी जरूरत पड़ेगी? विद्युत की। ओके, किसकी जरूरत पड़ेगी? विद्युत की। तो फोटोसेल, फोटोसेल किस पे आधारित है? प्रकाश विद्युत प्रभाव पे, प्रकाश विद्युत प्रभाव पे। देखिए फिर से एक बार ट्रिक दोस्तों, फोटोसेल आधारित है प्रकाश विद्युत प्रभाव पे। तो देखिए प्रकाश को क्या लेना था? फोटो लेना था। प्रकाश को क्या लेना था? फोटो लेना था। तो उसको किसकी जरूरत पड़ेगी? लाइट की। लाइट मतलब विद्युत की। प्रकाश को फोटो लेना था तो उसको काय की जरूरत पड़ी? विद्युत की। तो फोटोसेल काय पे आधारित है? प्रकाश विद्युत प्रभाव पर। फोटो बहुत ही आसान ट्रिक है दोस्तों, और ट्रिक पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसे अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। फोटोसेल आधारित है प्रकाश विद्युत प्रभाव पे, प्रकाश विद्युत प्रभाव पे, प्रकाश विद्युत प्रभाव पे। तो देखिए प्रकाश को फोटो लेना था, प्रकाश को फोटो लेना था तो उसको किसकी जरूरत पड़ेगी? लाइट की। लाइट मतलब विद्युत, लाइट मतलब विद्युत। तो फोटोसेल किस पे आधारित है दोस्तों? प्रकाश विद्युत प्रभाव पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय प्रेरण का एसआई मात्रक, चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय प्रेरण का एसआई मात्रक, तो आपका सही आंसर हो जाएगा टेस्ला। आपका सही आंसर हो जाएगा टेस्ला। चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय प्रेरण का एसआई मात्रक है दोस्तों टेस्ला। तो चुंबकीय क्षेत्र में को, चुंबकीय क्षेत्र में जाने से टेस आता है, चुंबकीय क्षेत्र में जाने से क्या आता है? टेस, टेस आता है। ओके, चुंबकीय क्षेत्र में जाने से, ओके, चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय प्रेरण, इसका मात्रक हो जाएगा टेस्ला। तो चुंबकीय क्षेत्र में जाने से टेंशन आता है या टेस आता है। ओके, चुंबकीय क्षेत्र में जाना बहुत ही टेंशन का काम है, चुंबकीय क्षेत्र में जाना बहुत ही टेंशन का काम है। तो चुंबकीय क्षेत्र और चुंबकीय प्रेरण का मात्रक हो जाएगा दोस्तों टेस्ला। देखिए फिर से, चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय प्रेरण, चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय प्रेरण का मात्रक होता है आपका टेस्ला। तो चुंबकीय क्षेत्र में जाना ये बहुत ही टेंशन का काम है दोस्तों। तो टेंशन से आपको याद आ जाएगा टेंशन। तो या तो किसी ने आपको ऐसा कहा, देखिए किसी ने आपको क्या कहा, चुंबकीय क्षेत्र में जाओ, है ना, तो और उसने कहा टेंशन मत लो, टेंशन ना लो, टेंशन ना लो, टेंशन ना लो, तो टेस्ला, टेंशन ना लो तो टेंशन, टेस्ला, टेंशन ना लो तो टेंशन ना लो से टेस्ला रिलेट करा देंगे दोस्तों। बहुत ही आसान ट्रिक है दोस्तों। देखिए चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय प्रेरण का मात्रा, तो किसी ने आपको क्या कहा, चुंबकीय क्षेत्र में जाओ, चुंबकीय क्षेत्र में जाओ, टेंशन ना लो, टेंशन, टेंशन, टेंशन ना लो, टेंशन ना लो, तो टेंशन ना, टेंशन से टेस ले लेंगे, लो से ला, टेस्ला, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक हो जाएगा टेस्ला। चुंबकीय क्षेत्र में जाने का टेंशन ना लो, चुंबकीय क्षेत्र का टेंशन ना लो, टेंशन ना लो, तो टेस्लो, टेस्ला, चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक हो जाएगा दोस्तों टेस्ला। नेक्स्ट है आपके सामने, दो विद्युत क्षेत्र रेखाएँ, दो विद्युत क्षेत्र रेखाएँ एक दूसरे को किस कोण पर काटती है? दो विद्युत क्षेत्र रेखाएँ एक दूसरे को किस कोण पर काटती नहीं, का, कोण पर काटती है? तो दो विद्युत क्षेत्र रेखाएँ दोस्तों, दो विद्युत क्षेत्र रेखाएँ एक दूसरे को कभी नहीं काटती है। ओके, दो विद्युत क्षेत्र रेखाएँ, जैसे दो विद्युत क्षेत्र रेखाएँ एक दूसरे को कभी नहीं काटती है, विद्युत क्षेत्र रेखाएँ एक दूसरे को कभी नहीं काटती है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा डी वाला, नहीं काटती है। तो विद्युत, दो विद्युत क्षेत्र रेखाएँ एक दूसरे को कभी नहीं काटती है, दो विद्युत क्षेत्र रेखाएँ एक दूसरे को कभी नहीं काटती है। मुक्त आकाश की, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुक्त आकाश की, मुक्त आकाश की परावैद्युतांक, परावैद्युता, वैद्युतता होती है, मुक्त आकाश की परावैद्युतता होती है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों सी, आठ दशमलव आठ पाँच गुने दस पे ऋण बारह की घात।
देखिए दोस्तों, एप्सिलॉन not मुक्त आकाश की परावैद्युतांक होती है epsilon naught, epsilon naught. Okay, तो देखिए अगर आप एप्सिलॉन not को ऐसा पूरा जोड़ देंगे तो ये कैसे दिखेगा, आठ के जैसे। तो आपको आठ लिख देना है, फिर दशमलव लगा के फिर से एक बार आठ लिख देना है, फिर इंटू लिखना है। आठ के बाद सम संख्या कौन सी आती है दोस्तों, दस। ओके, दस आती है। उसके बाद आपको लगा देना है उस पर, आठ के बाद आई दस, दस के बाद सम संख्या कौन सी आती है, बारह। तो उसके दस के ऊपर कितने की घात लगा देंगे, बारह की घात। कौन सी घात लगा देंगे दोस्तों, बारह की घात, और वो भी काय में, माइनस में। बहुत ही आसान ट्रिक है दोस्तों। देखिए फिर से एक बार ट्रिक में रिलेट कराता हूँ दोस्तों। एप्सिलॉन not होता है परावैद्युतांक, तो एप्सिलॉन not लिख दिया आपने, इसको ऐसा जोड़ेंगे तो ये आठ के जैसे दिखेगा। फिर से एक बार आपको आठ लिख देना है, फिर इंटू में आठ के बाद सम संख्या कौन सी होती है, दस, और दस के बाद सम संख्या होती है बारह, और उसके ऊपर माइनस लगा देना है। तो आठ दशमलव आठ गुनी दस पे ऋण बारह की घात, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी घिरे क्षेत्र, किसी घिरे सतह पर कुल विद्युत फ्लक्स पृष्ठ के भीतर स्थित कुल आवेश का कितना होता है? वन अपॉन एप्सिलॉन not गुना होता है दोस्तों। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा first, one upon epsilon naught गुना होता है, वन अपॉन एप्सिलॉन not गुना होता है। कौन? आवेश। तो ये, ये आपका है दोस्तों गॉस का थ्योरम ही है, गॉस प्रमेय है ना। तो गॉस, गॉस प्रमेय क्या, क्या कहता है, गॉस के प्रमेय के अकॉर्डिंग क्या होता है दोस्तों, किसी भी बंद पृष्ठ के अंदर उपस्थित, किसी भी बंद पृष्ठ के अंदर उपस्थित कुल आवेश उससे गुजरने वाले संपूर्ण विद्युत फ्लक्स का, संपूर्ण विद्युत फ्लक्स का, संपूर्ण विद्युत फ्लक्स का, संपूर्ण विद्युत फ्लक्स कुल आवेश का एप्सिलॉन not गुना होता है। देखिए गॉस लॉ क्या होता है दोस्तों, किसी भी बंद पृष्ठ में उपस्थित कुल आवेश उससे गुजरने वाले संपूर्ण विद्युत फ्लक्स का वन अपॉन एप्सिलॉन not गुना होता है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. तो आपका सही आंसर हो जाएगा one upon epsilon naught. Okay, ये गॉस का थ्योरम है दोस्तों। ये क्या होता है, विद्युत फ्लक्स, सॉरी फाई ई, विद्युत फ्लक्स फाई ई से डिनोट करते विद्युत फ्लक्स को, फाई भी होता है आपका चुंबकीय फ्लक्स। तो किसी भी बंद पृष्ठ के अंदर उपस्थित कुल आवेश उससे गुजरने वाले संपूर्ण फ्लक्स का, संपूर्ण चुंबक, संपूर्ण विद्युत फ्लक्स का, संपूर्ण विद्युत फ्लक्स का एप्सिलॉन not गुना होता है, एप्सिलॉन not गुना होता है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा वन अपॉन एप्सिलॉन not गुना।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास में, स्वप्रेरकत्व का मात्रा। तो जब भी हमने डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों स्टार्टिंग में, अन्योन्य प्रेरक का मात्रक है हेनरी और स्वप्रेरकत्व का मात्रक भी हेनरी, तो स्वप्रेरकत्व का मात्रक हो जाएगा हेनरी। वांडीग्राफ जनित्र एक मशीन है जो उत्पन्न करता है। तो वांडीग्राफ जनित्र एक मशीन है दोस्तों जिससे कई लाख वोल्ट का विभवांतर उत्पन्न कर सकते हैं, जिससे कई लाख वोल्ट का विभवांतर, कई लाख वोल्ट का विभवांतर आप लोग ज्ञात कर सकते हैं, कई लाख वोल्ट का विभवांतर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वांडीग्राफ जनित्र एक ऐसी मशीन है जिससे उच्च वोल्टता का विभवांतर उत्पन्न किया जाता है, उच्च वोल्टता का विभवांतर उत्पन्न किया जाता है, उच्च वोल्टता का विभवांतर उत्पन्न किया जाता है। वांडीग्राफ जनित्र एक ऐसी मशीन है जिसके द्वारा कई लाख वोल्ट या उच्च वोल्टता का विभवांतर उत्पन्न किया जाता है। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसी संधारित्र की धारिता का मात्रक है, किसी संधारित्र की धारिता का मात्रक है फेरड। तो इसका सही आंसर है फेरड। तो है दोस्तों इसकी संधारित्र की धारिता का मात्रक होता है, क्या हुआ था आंसर आपका फेरड। तो ट्रिक है इसकी, धारिता के फेरे लगाओ, धारिता के क्या लगाओ, फेरे, धारिता के फेरे लगाओ, तो फेरे से याद रहेगा आपको फेरड। धारिता के क्या लगाना है दोस्तों, फेरे, धारिता के, धारिता कैसी, देखिए धारिता के, धारिता के ऐसे फेरे लगाना है, धारिता के ऐसे फेरे लगाना है, धारिता, धारिता के ऐसे फेरे लगाना है, धारिता के क्या लगाना है दोस्तों, फेरे, तो फेरे से फेरेड। तो किसी संधारित्र की धारिता का मात्रक होता है दोस्तों फेरेड।